Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम सभी डिस्कस करने वाले हैं 26 July 2024 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेरिस ओलंपिक 2024 किस देश में शुरू हुआ है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर हो जाएगा फ्रांस में। तो फ्रांस में पेरिस ओलंपिक 2024 का आयोजन शुरू हो गया है। दोस्तों, पेरिस ओलंपिक 2024 का आयोजन 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 तक किया जाएगा और इस बार इसका 33वां संस्करण आयोजित किया जा रहा है। इसमें 10,500 एथलीट भाग ले सकते हैं। दोस्तों, 2024 के ओलंपिक में चार नए गेम्स जोड़े गए हैं। उनमें पहला है ब्रेकिंग, दूसरा है सर्फिंग, तीसरा है स्पोर्ट क्लाइंबिंग और चौथा है स्केट बोर्डिंग। तो ये चार गेम्स जोड़े गए हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इसे आप नोट जरूर करिएगा। 2024 के ओलंपिक गेम्स का जो आदर्श वाक्य है वो क्या है? United by emotion. और 2024 का शुभंकर क्या है? तो ओलंपिक फ्रीज। यहां पर आप शुभंकर को देख सकते हैं, यह एक प्रकार की टोपी है जिसे पेरिस ओलंपिक 2024 का शुभंकर बनाया गया है। इस बार जो मेडल दिए जाएंगे खिलाड़ियों को, उसमें एफिल टावर के लोहे का टुकड़ा भी लगाया जाएगा। तो फ्रांस की कैपिटल पेरिस में एफिल टावर स्थित है, तो उसके लोहे का कुछ टुकड़ा होगा ओलंपिक मेडल्स में। इस बात को भी आप याद रखिएगा। अच्छा, जो 2024 में ओलंपिक खेलों का उद्घाटन समारोह होगा 26 July 2024 को, ये पेरिस में जो सीन नदी बहती है उसके किनारे होगा और ऐसा पहली बार होगा ओलंपिक खेलों में कि उद्घाटन समारोह किसी ग्राउंड में ना होकर के नदी के किनारे आयोजित किया जाएगा। अब सवाल आता है कि ओलंपिक खेलों का आयोजन कौन करवाता है? तो ओलंपिक खेलों का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा करवाया जाता है। दोस्तों, ये जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है इसके संस्थापक कौन है? पियरे डी कुबेर्टिन और डेमेट्रिओस बिकेलस। और इसका मुख्यालय कहाँ है? लोजेन, स्विट्जरलैंड में। इसकी स्थापना 23 जून अठारह सौ चौरानवे को हुई थी। इसके एक्टिव मेंबर कितने हैं? 107। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? थॉमस बाक। दोस्तों, इसका आदर्श वाक्य क्या है? सिटियस, अल्टीसियस, फोर्टियस और कम्युनिटियर। आपको याद रखना है कि जो ओलंपिक खेलों का झंडा होता है, ये आप देख सकते हैं ओलंपिक खेलों का झंडा, इसमें पांच रिंग होते हैं। तो इसमें नीले, डार्क पीले और काले और हरे और लाल रंग के रिंग होते हैं। और आपको याद रखना है कि ये जो पांच रिंग हैं ये पांच महाद्वीपों को प्रदर्शित करते हैं। तो जो नीला रंग है वो यूरोप को, पीला रंग एशिया को, काला रंग अफ्रीका को, हरा रंग ऑस्ट्रेलिया को और लाल रंग अमेरिका को प्रदर्शित करता है।
अच्छा, जो ओलंपिक गेम्स हैं उनकी शुरुआत 1776 ईसा पूर्व से हुई थी, लेकिन जो आधुनिक ओलंपिक खेल हैं इनकी शुरुआत हुई थी 1896 से, ये आपको याद रखना है। और पहला आयोजन कहाँ हुआ था? ग्रीस के एथेंस में। पेरिस ओलंपिक में भारत से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। तो पेरिस ओलंपिक में भारत के 117 खिलाड़ी शामिल होने वाले हैं और सेफ डी मिशन बनाया गया है गगन नारंग को, और ध्वजवाहक दो खिलाड़ियों को बनाया गया है। पहले हैं टेबल टेनिस खिलाड़ी शरद कमल और दूसरी हैं पीवी सिंधु जो कि बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। आपको याद रखना है कि पेरिस ओलंपिक 2024 में टीम इंडिया का मुख्य प्रायोजक अडानी समूह को बनाया गया है और नीरज चोपड़ा को 28 सदस्यीय भारतीय ट्रैक और फील्ड दल का नेतृत्व सौंपा गया है और यस बैंक को आधिकारिक बैंकिंग भागीदार बनाया गया है पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, इन्हें आप नोट कर लें। आप इस पूरे लेक्चर को लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें जिससे आपको समय पर। इसके अलावा आप studykar के ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको paid course, e book, test series, daily current affairs की पीडीएफ और नोट्स ये सब भी मिल जाएंगे। और सबसे स्पेशल बात है कि आपको टेस्ट पास मिल जाएगा। टेस्ट पास में क्या होगा तो जितने भी एग्जाम होते हैं आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम, उन सभी के लिए टेस्ट बनाए गए हैं ऐप पर, तो आप ये प्राप्त कर सकते हैं और टेस्ट दे सकते हैं और अपनी तैयारी परख सकते हैं कि आपकी कितनी तैयारी हो गई है या कितनी तैयारी करने की जरूरत है। अगला क्वेश्चन है, 21वां एक्सरसाइज खान क्वेस्ट 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? आंसर हो जाएगा इसका मंगोलिया। तो मंगोलिया देश में एक्सरसाइज खान क्वेस्ट 2024 का आयोजन किया जा रहा है और इस बार इसका 21वां संस्करण आयोजित किया जा रहा है। वियतनाम की बात आई है तो भारत और वियतनाम के बीच बिनबैक्स अभ्यास, भारत और कजाकिस्तान के बीच काजिंद अभ्यास और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ऑसिनडेक्स अभ्यास आयोजित किया जाता है। इंडियन आर्मी की एक टुकड़ी सैन्य अभ्यास खान क्वेस्ट में भाग लेने के लिए मंगोलिया रवाना हो गई है। यह अभ्यास 27 जुलाई से 9 अगस्त 2024 तक मंगोलिया की कैपिटल उलान बटार में आयोजित किया जाएगा और यह एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है, यानी मल्टीनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज है। दोस्तों, इसका उद्देश्य है शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना। यह अभ्यास हर साल मंगोलिया में ही आयोजित किया जाता है और इसकी शुरुआत 2003 में हुई थी। और अभी कुछ समय पहले भारत और मंगोलिया ने भी एक अभ्यास आयोजित किया है जिसका नाम था नोमोडिक एलिफेंट। तो इसका आयोजन 2024 में मेघालय के उमरोई में किया गया है। मंगोलिया की बात करें तो यह एशिया महाद्वीप में स्थित है और इसके पड़ोसी देशों में रूस और चाइना है। कैपिटल इसकी उलान बटार या उलान बटोर है और करेंसी है तुगरिक। चलिए कुछ मिलिट्री एक्सरसाइज डिस्कस करते हैं। तो होपेक्स एक्सरसाइज का आयोजन भारत और इजिप्ट के बीच में अभी हाल ही में हुआ है।
पहला फ्रीडम एज एक्सरसाइज का आयोजन दक्षिण कोरिया, अमेरिका और जापान के बीच हुआ है और आईमैक्स अभ्यास का आयोजन भारत और जापान के बीच में। रेड फ्लैग एक्सरसाइज यह एक मल्टीनेशनल एक्सरसाइज थी। साथ में तर्कस एक्सरसाइज का आयोजन भारत अमेरिका के बीच में हुआ है। शक्ति एक्सरसाइज का आयोजन भारत फ्रांस के बीच में। पूर्वी लहर अभ्यास का आयोजन भारतीय नौसेना ने किया है। दोस्ती 16 अभ्यास का आयोजन भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच हुआ है। गगन शक्ति अभ्यास भारतीय वायुसेना के बीच हुआ है और अभ्यास डस्टलेक का आयोजन भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? आंसर हो जाएगा गणतंत्र मंडप, यानी कि राष्ट्रपति भवन में जो दरबार हॉल था अब उसको गणतंत्र मंडप के नाम से जाना जाएगा। तो यहाँ पर आप राष्ट्रपति भवन देख पा रहे हैं, तो यहीं पर स्थित था दरबार हॉल, तो अब इसे गणतंत्र मंडप के नाम से जाना जाएगा। दोस्तों ये जो दरबार हॉल था ये वही स्थान था जहां पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 15 अगस्त 1947 को आजाद भारत के पहले प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली थी। इसके अलावा एक और नाम बदला गया है राष्ट्रपति भवन में, तो जो पहले अशोक हॉल कहलाता था अब उसे अशोक मंडप के नाम से जाना जाएगा। तो ये दो बदलाव किए गए हैं अभी हाल ही में राष्ट्रपति भवन में। राष्ट्रपति भवन की बात करें तो इसका इनोग्रेशन किया गया था 6 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को और इसका इनोग्रेशन किया था वायसराय और गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन ने। कुछ इंपॉर्टेंट बदले गए नाम डिस्कस करते हैं तो मुगल गार्डन जो कि दिल्ली में है तो इसका नाम अब अमृत उद्यान किया गया है। और होलोंगी ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट जो कि अरुणाचल प्रदेश में है इसका नाम डॉनी पोलो एयरपोर्ट किया गया है। चिपी एयरपोर्ट जो कि महाराष्ट्र में है इसका नाम बैरिस्टर नाथ पाई हवाई अड्डा किया गया है। दौलताबाद किला जो कि महाराष्ट्र में है इसे देवगिरी किला के नाम से जाना जाएगा। और किबी थुदु सैन्य शिविर जो कि अरुणाचल प्रदेश में है तो इसका नाम किया गया है general Bipin Rawat military garrison. Kartavya Path का नाम राजपथ किया गया है, ये दिल्ली में है। और चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट किया गया है। लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड जो कि इंग्लैंड में है उसका नाम सुनील गावस्कर क्रिकेट ग्राउंड किया गया है। द्रास सेक्टर में एक जगह है जिसको पॉइंट फाइव वन फोर जीरो कहा जाता था, तो उसे अब गन हिल के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने हाल ही में कौन सा युद्धपोत लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा त्रिपुट। तो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा अभी हाल ही में भारतीय नौसेना के लिए त्रिपुट नाम का एक युद्धपोत लॉन्च किया है और इसकी लॉन्चिंग की गई है गोवा में। दोस्तों यह एक स्टील्थ फ्रिगेट है, यानी इसका मतलब यह है कि इसे राडार से भी नहीं पकड़ा जा सकता है। दोस्तों भारतीय नौसेना की स्थापना कब हुई थी? 1612 में।
नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को। इसका आदर्श वाक्य क्या है? सम नो वरुणः। और नौसेना प्रमुख कौन है? दिनेश कुमार त्रिपाठी। तो ये सभी फैक्ट आप नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिन ओंग हेलेंग किस देश के कार्यवाहक राष्ट्रपति बने हैं? आंसर हो जाएगा म्यांमार। तो म्यांमार देश के कार्यवाहक राष्ट्रपति बने हैं मिन ओंग हेलेंग। अच्छा, वियतनाम की बात आई है तो यहाँ के नए राष्ट्रपति बने हैं टू लैम, और इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति बने हैं प्रबोवो सुबियांतो, और फिलीपींस के राष्ट्रपति हैं फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर। तो दोस्तों 2021 से म्यांमार पर सेना का शासन है, तो 2021 से सेना के अधिकारी ही वहां के राष्ट्रपति बन रहे हैं। तो अभी तक वहां के राष्ट्रपति कौन थे? मेंट सिबे, लेकिन अब वो बीमार हो गए हैं, तो उनके स्थान पर कौन बने हैं? मिन ओंग हेलेंग। तो वहां के कार्यवाहक राष्ट्रपति ये बनाए गए हैं। आपको याद रखना है कि 2021 से जब से म्यांमार में सेना का शासन आया है तब से 4000 से अधिक लोग वहां पर मारे गए हैं। म्यांमार की कैपिटल क्या है? नेपीदा, और मुद्रा क्या है? म्यांमार क्यात। और म्यांमार की सीमा भारत के 4 राज्यों से लगती है, जिसमें अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम है। कुछ अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां डिस्कस करते हैं, जैसे डोनाल्ड टस्क पोलैंड के पीएम बने हैं, एंड्री राजोएलिना मेडागास्कर के राष्ट्रपति, क्रिस्टोफर लक्सन न्यूजीलैंड के पीएम और ल्यूक फ्रीडेन लग्जमबर्ग के पीएम, जेवियर माइली अर्जेंटीना के राष्ट्रपति और श्रेथा थाविसिन थाईलैंड के पीएम और हुन मानेट कंबोडिया के पीएम और एडगर रिंकेविक्स लातविया के राष्ट्रपति बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेविड लैमी किस देश के विदेश सचिव हैं जिन्होंने भारत का दौरा किया है? आंसर हो जाएगा ब्रिटेन। तो ब्रिटेन के विदेश सचिव या फिर हम कह सकते हैं विदेश मंत्री हैं डेविड लैमी, तो उन्होंने भारत की यात्रा की हुई है। अच्छा, ऑस्ट्रिया की बात आई है तो ऑस्ट्रिया की यात्रा पर अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी गए थे और यह भारत के किसी भी प्राइम मिनिस्टर का 41 साल बाद दौरा किया गया था। चिली की बात करें तो टोक्यो विश्वविद्यालय के द्वारा चिली में विश्व की सबसे ऊंची वेधशाला का उद्घाटन किया गया है। बेलारूस की बात करें तो यह अभी हाल ही में एससीओ यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का 10वां सदस्य बना है। तो दोस्तों 24 जुलाई 2024 को ब्रिटेन के विदेश सचिव डेविड लैमी ने भारत की यात्रा की है और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी जी और विदेश मंत्री एस जयशंकर जी से मुलाकात की है और विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की है, जैसे निवेश, रक्षा और सूचना प्रौद्योगिकी, एआई, नवाचार और जलवायु परिवर्तन, इन सभी मुद्दों पर चर्चा की है। आपको याद रखना है कि ब्रिटेन में अभी हाल ही में सत्ता परिवर्तन हुआ है और कीर स्टार्मर वहां के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। जो नई सरकार बने हैं उसके विदेश मंत्री ने भारत का दौरा किया हुआ है। यूनाइटेड किंगडम की बात करें तो यह चार देशों से मिलकर बना हुआ है, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड। यहाँ के सम्राट हैं चार्ल्स तृतीय, प्रधानमंत्री हैं कीर स्टार्मर और लंदन यहाँ की कैपिटल है। ठीक है, तो यहाँ पर आप यूके का मैप भी देख सकते हैं।
कुछ इंटरनेशनल Current Affairs डिस्कस करते हैं। तो दक्षिण कोरिया के उच्चतम न्यायालय ने समलैंगिक जोड़ों को कुछ अधिकार प्रदान किए हैं। बेलारूस 35 यूरोपीय देशों के लिए वीजा फ्री नीति लागू करेगा। फिनलैंड ने रूस से आने वाले शरणार्थियों पर रोक लगाने के लिए कानून पारित किया है। इटली के एटना और स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी में अभी हाल ही में विस्फोट हुआ था। तुर्की एफएटीएफ की ग्रे सूची से बाहर हो गया है। अमेरिका ने केन्या को प्रमुख गैर नाटो सहयोगी घोषित किया है और तजाकिस्तान ने हिजाब और इस्लामी परिधान पर अभी हाल ही में प्रतिबंध लगाया है। अगला क्वेश्चन है, किस देश के त्रिभुवन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से उड़ान भरते समय विमान के दुर्घटनाग्रस्त होने से 18 लोगों की मौत हो गई है? आंसर हो जाएगा नेपाल। तो त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट किस देश में है? नेपाल में है। तो वहां पर एक विमान उड़ान भर रहा था, उसी दौरान वो दुर्घटनाग्रस्त हो गया जिसमें 18 लोगों की मौत हो गई है। अच्छा, ईरान की बात आई है तो ईरान के राष्ट्रपति थे इब्राहिम रईसी, तो उनकी भी अभी हाल ही में विमान दुर्घटना में ही मौत हुई है। मलावी की बात करें तो मलावी के उपराष्ट्रपति थे साउलोस चिलमा, तो उनकी भी प्लेन हादसे में मौत हुई है। तो ये फैक्ट भी आप नोट कर सकते हैं। तो दोस्तों, नेपाल के त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर फ्लाइट क्रैश होने से बड़ा हादसा हो गया है। 18 लोगों की मौत हो गई है। 19 लोग कुल सवार थे, जिसमें से पायलट बच गया है और 18 लोगों की मौत हो गई है। ठीक है, तो सौर्या एयरलाइंस का विमान था तो उसने उड़ान भरी थी और फिर बाद में ये दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। और रामचंद्र पौडेल राष्ट्रपति हैं, प्रधानमंत्री हैं केपी शर्मा ओली। और करेंसी की बात करें तो नेपाली रुपया है। सूर्य किरण अभ्यास भारत और नेपाल के बीच होता है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमा नेपाल से लगती है। सेम सेक्स मैरिज रजिस्टर्ड करने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश कौन है? नेपाल। कुछ important current affairs डिस्कस करते हैं नेपाल से रिलेटेड। तो उत्तर प्रदेश सरकार नेपाल और सीमावर्ती राज्यों में मित्र वन स्थापित करेगी। नेपाल की पर्वतारोही हैं पूर्णिमा श्रेष्ठ, तो उन्होंने एक ही सीजन में 3 बार माउंट एवरेस्ट पर फतेह हासिल की है। नेपाल के पर्वतारोही हैं कामी रीता शेरपा, तो उन्होंने 30वीं बार एवरेस्ट पर चढ़ाई पूरी करके एक रिकॉर्ड बनाया है। भारत ने अभी हाल ही में नेपाल को 35 एम्बुलेंस और 66 स्कूल बसें उपहार में दी हैं। नेपाल ने पोखरा को अपनी पर्यटन राजधानी बनाने की घोषणा की है और पहला अंतर्राष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन काठमांडू नेपाल में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, विलियन इम्प्रेशंस का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो अभी हाल ही में रांची में बिलियन इम्प्रेशंस का उद्घाटन किया गया है। अच्छा, बेंगलुरु की बात आई है तो बेंगलुरु में अभी हाल ही में नोकिया के द्वारा सिक्स जी लैब स्थापित की गई है। चेन्नई की बात करें तो टी सी डब्ल्यू आई 2023 अध्ययन के अनुसार भारतीय महिलाओं के लिए सर्वोत्तम शहर के रूप में चेन्नई को चुना गया था।
भोपाल की बात करें तो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं मोहन यादव जी, तो उन्होंने भोपाल से प्रधानमंत्री श्री पर्यटन हवाई सेवा का शुभारंभ किया है। तो दोस्तों झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है वर्तमान में? हेमंत सोरेन। तो उन्होंने रांची में भगवान बिरसा मुंडा स्मृति पार्क में बिलियन इंप्रेशंस का उद्घाटन किया है। अब सवाल आता है कि ये बिलियन इंप्रेशंस क्या है? तो जिस प्रकार से हमारे फिंगरप्रिंट होते हैं उसी प्रकार की संरचना बनाई गई है स्टील से। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो दो अंगूठों का फिंगरप्रिंट इसमें बनाया गया है और इसको टाटा स्टील ने बनाया है। इसका उद्देश्य है कला संस्कृति को बढ़ावा देना। दोस्तों झारखंड की बात आई है तो इससे रिलेटेड कुछ important current affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो झारखंड की कैपिटल रांची में पूर्वी भारत का पहला दिव्यांग विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। अभी हाल ही में झारखंड के तीसरी बार चीफ मिनिस्टर बने हैं हेमंत सोरेन। भारत की पहली कोयला गैसिफिकेशन पायलट परियोजना झारखंड में शुरू की गई है और झारखंड में अभी हाल ही में पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना का उद्घाटन किया गया है। झारखंड में मुख्यमंत्री बहन बेटी प्रोत्साहन योजना शुरू की गई है। झारखंड सरकार ने वृद्धावस्था पेंशन के लिए आयु सीमा घटा करके 50 वर्ष कर दी है। श्रमिकों के लिए न्यूनतम मजदूरी सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाने वाला पहला राज्य झारखंड बना है। झारखंड की कैपिटल रांची है। स्थापना 15 नवंबर सन 2000 को हुई थी। राज्यपाल हैं सीपी राधाकृष्णन और बेतला नेशनल पार्क झारखंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सीटी कुरियन का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो वह एक अर्थशास्त्री थे, तो उनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। दोस्तों उन्होंने सन 2000 में भारतीय आर्थिक संघ के अध्यक्ष के रूप में भी काम किया हुआ है। हाल ही में हुए कुछ प्रमुख निधन डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कैमलिन के संस्थापक सुभाष दांडेकर का निधन हुआ है। कन्नड़ अभिनेत्री प्रस्तोता अपर्णा वस्तारे का निधन हुआ है। अभिनेत्री स्मृति विश्वास का निधन हुआ है। भारतीय फुटबॉलर भूपेंद्र सिंह रावत का निधन हुआ है। अंग्रेजी के सांख्यिकीविद थे फ्रैंक डकवर्थ, तो उनका निधन हुआ है। और एक्टर डोनाल्ड सदरलैंड का अभी हाल ही में निधन हुआ है। अगला क्वेश्चन है, बहामास कॉमनवेल्थ के हाई कमिश्नर कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा मयंक जोशी। तो मयंक जोशी को अभी हाल ही में बहामास देश में हाई कमिश्नर नियुक्त किया गया है। अच्छा, विनय कुमार की बात आई है तो ये रूस में भारत के राजदूत बनाए गए हैं। विक्रम दोराई स्वामी यूनाइटेड किंगडम में भारत के हाई कमिश्नर हैं। और सिबी जॉर्ज की बात करें तो यह जापान में भारत के राजदूत हैं। तो विदेश मंत्रालय ने अभी हाल ही में मयंक जोशी को बहामास कॉमनवेल्थ में भारत का अगला हाई कमिश्नर नियुक्त किया है। बहामास की बात करें तो दोस्तों इसे या तो बहामास बोला जाता है या बहामास कॉमनवेल्थ के नाम से भी जाना जाता है।
नासाउ इसकी कैपिटल है और यहाँ के सम्राट हैं चार्ल्स तृतीय, यानी जो सम्राट ब्रिटेन के हैं वही सम्राट हैं बहामास के। और प्राइम मिनिस्टर हैं फिलिप डेविस और यह उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित एक स्वतंत्र देश है। तो यहाँ पर आप उत्तरी अमेरिका महाद्वीप देख पा रहे हैं और यहाँ पर स्थित है बहामास। तो दोस्तों ये थे आज के Current Affairs के क्वेश्चन। चलिए अब हम कल के Current Affairs के क्वेश्चन एक बार रिवाइज कर लेते हैं। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 के अनुसार भारत की रैंक क्या है? बयासी। बिहार विधानसभा में एंटी पेपर लीक विधेयक पास हो गया है। इसमें आरोपियों को अधिकतम कितनी सजा का प्रावधान किया गया है? दस साल। भारत ने किस देश के साथ मोंगला बंदरगाह के टर्मिनल के ऑपरेशन की डील की है? बांग्लादेश। क्रिस्टन मिसल किस देश के प्राइम मिनिस्टर बने हैं? एस्टोनिया। किस देश के वैज्ञानिकों ने जीवित त्वचा के साथ रोबोट का चेहरा डेवलप किया है? जापान। प्ले स्पोर्ट्स के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? सानिया मिर्जा, मैरी कॉम और रणविजय सिन्हा। 2025 में पहले ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम्स की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सऊदी अरब। भारत की ओर से सबसे ज्यादा टी ट्वेंटी रन बनाने वाली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? हरमनप्रीत कौर। दुनिया की पहली high speed carbon fibre train किसने चलाई है? चाइना। हाल ही में पूर्वोत्तर के किस राज्य ने अपना ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? मेघालय। आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम विश्व में सबसे बड़ा, छोटा और लंबा डिस्कस करेंगे। जैसे सबसे लंबी नदी है नील नदी जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है, चौड़ी नदी है अमेजन जो कि ब्राजील में है और छोटी नदी है डी नदी जो कि अमेरिका में है। सबसे लंबी तटरेखा है कनाडा की। सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी है राइन नदी जो कि जर्मनी में है और सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर जो कि रसिया में है और सबसे गहरी झील है बैकाल झील जो कि साइबेरिया रूस में है और मीठे पानी या ताजे पानी की झील है सुपीरियर झील जो कि कनाडा अमेरिका में है और खारे पानी की बड़ी झील है कैस्पियन सागर जो कि रूस में है। दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए आपको टेलीग्राम पर जाना है और studykar ऑफिशियल सर्च करना है, तो इस प्रकार का लोगो और चैनल का नाम आ जाएगा। तो इससे आपको ऐड हो जाना है, तो यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो यहाँ पर आपको ई बुक मिल जाएगी, तो Monthly Current Affairs, लूसेंट के जीके की Current Affairs की पीडीएफ मिल जाएगी, ई बुक मिल जाएगी। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें। यहाँ पर आपको डेली टेस्ट होता है, तो डेली टेस्ट भी दीजिएगा आप ऐप पर। और दोस्तों ऐप पर Monthly Current Affairs की Ebook और ईयरली Current Affairs की Ebook और इसके अलावा सिक्स मंथ के Current Affairs की Ebook हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिल जाएगी। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें। हमारे व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम चैनल के पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा, इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों ऐप पर जो टेस्ट आयोजित किया गया था 25 July 2024 को, उसके विनर हैं कौन? जगत राम, कृष्णकांत, मोहन, सोहन, प्रशांत और पुरुषोत्तम साहू। इसके अलावा इसके अलावा शिवांश सिंह, सनी कुमार और सुती और इसके अलावा सूरज कुमार। तो ये सभी इसके विनर हैं। तो आप भी टेस्ट दीजिएगा, ऐप पर आपको टेस्ट मिल जाएगा।